हेलो फ्रेंड्स, हम यूटिलिटी के फीचर्स देख रहे थे, तो उसमें ये सेवेंथ वाला फीचर जो है, मतलब measurement of utility is hypothetical, ये फीचर्स हमने देखा था। उसमें हमने क्या देखा था कि यूटिलिटी जो है एक अनविजिबल कंसेप्ट है, मतलब जो अपने को दिखाई नहीं देती है, तो उसकी वजह से उसका कार्डिनल और न्यूमेरिकल मेजरमेंट होना पॉसिबल नहीं होता है। मतलब यूटिलिटी हम नंबर्स में एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं, उसको हम बता नहीं सकते। अगर किसी चीज़ का हमने इस्तेमाल किया है तो उस चीज़ का इस्तेमाल करने की वजह से हमको टेन यूटिलिटी मिली, नाइन मिली, सेवन मिली, ऐसा नंबर्स में हम बता सकते हैं क्या? नहीं। तो इसलिए उसका कार्डिनल और न्यूमेरिकल मेजरमेंट होना पॉसिबल नहीं होता है। हाँ, लेकिन उसकी लेवल हम बता सकते हैं कि वो हाई उससे यूटिलिटी मिली या लो यूटिलिटी मिली, ऐसी लेवल हम बता सकते हैं। ओके, तो हमने ये इस पॉइंट में देखा था। अब नेक्स्ट वाला फीचर जो है वो मतलब utility is multipurpose. Utility is multipurpose, तो उसमें क्या है देखते हैं। A commodity can satisfy the wants of more than one person. देखिए, अ कमोडिटी, अ कमोडिटी मतलब एक हाथ कमोडिटी। जो कमोडिटी है वो एक से ज़्यादा पर्सन की, मोर देन वन पर्सन, मतलब एक से ज़्यादा पर्सन की जो वांट्स है वो वांट्स सेटिस्फाई कर सकते हैं। मतलब मेरी भी वांट सेटिस्फाई हो सकती है उस कमोडिटी का इस्तेमाल करने से, और वही कमोडिटी का इस्तेमाल करने से आप सभी की भी वांट सेटिस्फाई की जा सकती है या होती है। मतलब एक आध कम्युनिटी ऐसी रहती है कि जो एक से ज़्यादा लोगों की वांट जो है वो सेटिस्फाई करती है। Next, it can also, sorry, it can also be put several uses. मतलब ये जो कमोडिटी है ये बहुत सारे अलग-अलग कामों के लिए उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। मीन्स वो सेवरल यूजेस मीन्स मल्टीपर्पज यूजेस। जो कम्युनिटी है वो मल्टीपर्पज यूजेस, बहुत सारे कामों के लिए उसका इस्तेमाल किया जा सकता है या करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल दिया हुआ है यहाँ पे, for example electricity can be use to serve many purposes and for many people at some point of time या एट अ टाइम।
ये देखिए इलेक्ट्रिसिटी, ये जो इलेक्ट्रिसिटी है, इस इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल हम मेनी पर्पजेस के लिए कर सकते हैं और many people at a time, और बहुत सारे लोग इस इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करते हैं और अलग-अलग पर्पस के लिए उसका इस्तेमाल होता है एट अ टाइम, एक ही समय पे। जैसे कि देखिए, अब हम घर पे बैठे हैं तो इलेक्ट्रिसिटी एक, एक ही चीज़ है, तो उसके, उसका इस्तेमाल करते हुए फैन भी शुरू है, ट्यूबलाइट भी शुरू है, फ्रिज भी शुरू है, टीवी होगा टीवी शुरू है, एसी होगा एसी भी शुरू है। मतलब देखिए इलेक्ट्रिसिटी ये एक ही चीज़ है, लेकिन एट ए टाइम एक ही समय पे उसका इस्तेमाल हम जो मल्टीपर्पज चीज़ है उनके लिए हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसलिए यूटिलिटी इज मल्टीपर्पज, और बहुत सारे लोग करते हैं, मेनी पीपल, बहुत सारे लोग उसका एक ही समय पर इस्तेमाल करते हैं। इसलिए यूटिलिटी का आठवां फीचर जो है वो मतलब यूटिलिटी इज मल्टीपर्पज। अब नेक्स्ट वाला फीचर्स नाइन्थ वाला, वो मतलब utility depends on the intensity of wants. देखिए इससे पहले भी मैंने बोला है कि इस पॉइंट के ऊपर आपको बोर्ड में कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा ही जाने वाला है। किस पॉइंट के ऊपर? यूटिलिटी, फीचर्स ऑफ यूटिलिटी के ऊपर। तो इसलिए इसके जितने भी फीचर्स है, ये टेंथ के टेन फीचर्स, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ख्याल में रखना है। ओके, तो ये नाइन्थ वाला फीचर्स हम देखते हैं, utility depends on the intensity of wants. कि यूटिलिटी जो है वो यूटिलिटी की वांट की जो इंटेंसिटी है वो वांट की इंटेंसिटी के ऊपर डिपेंड्स रहती है। वो कैसे डिपेंड्स रहती है वो हम देखते हैं। Utility depends on the intensity of wants. More intensity the wants, greater will be the utility. कि देखिए यूटिलिटी जो है कि वांट की जो इंटेंसिटी, इंटेंसिटी मीन्स तीव्रता, वांट्स मीन्स गरज, अपनी जो गरज है वो उसके तीव्रता के ऊपर वो डिपेंड रहते हैं। अगर वांट की इंटेंसिटी है मोर, ज़्यादा है, तो उससे अपने को ग्रेटर यूटिलिटी, ज़्यादा यूटिलिटी मिलती है। मतलब वांट की इंटेंसिटी ये ज़्यादा होगी तो अपने को यूटिलिटी ज़्यादा मिलने वाली है। मतलब जिस चीज़ की हमको ज़्यादा ज़रूरत है उस चीज़ में हमको ज़्यादा यूटिलिटी दिखाई देती है। Next, As and when the urgency of want declines, utility diminishes. और वांट की जो अर्जेंसी है या अर्जेंसिटी जो है वो डिक्लाइंस, वो कम होती है, तो अपनी, अपनी जो यूटिलिटी है वो भी डिमिनिशेस, वो भी कम होने लगती है। मतलब जिस चीज़ का हम इस्तेमाल कर रहे या करने जा रहे उसकी जो अर्जेंसी है वो अगर कम होती है तो अपने को मिलने वाली यूटिलिटी जो है वो भी कम होने लगती है। इन शॉर्ट इसका मतलब क्या है कि हमको जिस चीज़ की या वांट की जितनी ज़्यादा ज़रूरत होगी उतनी यूटिलिटी हमको ज़्यादा मिलती है, और हमको वांट्स की जो इंटेंसिटी है वो जितनी कम होगी उतनी यूटिलिटी हमको कम मिलती है। इसीलिए utility is depend upon intensity of wants. Okay, for example यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है। क्या एग्जाम्पल दिया है कि जो हंग्री पर्सन है, हंग्री मतलब भूखेला, जिसको बहुत ब-, जोर से भूख लगी हुई रहती है, ऐसा person, a hungry person find more utility in food, food than a person who is not hungry. देखिए जो हंग्री पर्सन रहता है उस हंग्री पर्सन को जो फूड, जो फूड रहते हैं उन फूड में ज़्यादा यूटिलिटी उसको दिखाई देती है। किससे? Than a person who is not hungry. कि जो हंग्री पर्सन नहीं है उससे जो हंग्री पर्सन है उसको फूड में ज़्यादा यूटिलिटी दिखाई देती है। मतलब जिसका पेट भरा हुआ है, जिसका पेट भरा हुआ है उसको जो फूड्स है उन फूड्स में यूटिलिटी दिखाई देती है क्या? नहीं। तो किसको दिखाई देती है कि जिसको बहुत ज़ोर से भूख लगी हुई रहती है, ऐसे पर्सन को फूड्स में यूटिलिटी दिखाई देती है। ओके, अब आखिरी वाला फीचर जो है वो मतलब utility is the basis of demand. A person will demand a commodity only if it gives utility to him. देखिए अ पर्सन, कोई भी पर्सन हो, वो पर्सन कमोडिटी की कब डिमांड करता है, कमोडिटी की डिमांड कब करता है कि जब उसको उस कमोडिटी में यूटिलिटी दिखाई देती है तभी जाके वो उस कमोडिटी की डिमांड करता है। मतलब जिस कमोडिटी में हमको यूटिलिटी नहीं दिखाई देती है उस कमोडिटी की हम डिमांड नहीं करते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है। For example, A sick person has utility in medicines, hence the demand medicines. Sick, sick मतलब जो जिसकी तबीयत बराबर नहीं है, जिसकी जो बीमार है, ऐसा पर्सन, ऐसा जो बीमार पर्सन है उस पर्सन को मेडिसिन में यूटिलिटी दिखाई देती है, क्योंकि उस मेडिसिन की वजह से उसकी जो तबीयत है वो ठीक होने वाली है। उसकी वजह से उस मेडिसिन में उसको यूटिलिटी दिखाई देती है, इसकी वजह से वो मेडिसिन की जो डिमांड है वो डिमांड करता है। ओके, इसीलिए utility is the basis of demand. अगर जो पर्सन बीमार नहीं है, जो पर्सन बीमार नहीं है उसको मेडिसिन में यूटिलिटी दिखाई देगी क्या? नहीं। उसकी वजह से वो मेडिसिन की डिमांड करने वाला है क्या? नहीं। मतलब utility is the basis of demand. Okay, तो इस तरह हमने ये टेन के टेन फीचर जो है वो देखे हैं। अब टाइप्स ऑफ यूटिलिटी, ये जो पॉइंट है ये पॉइंट हम नेक्स्ट लेक्चर को देखते हैं।